हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है आपके YouTube channel biology times में। तो दोस्तों आज आप लोगों के लिए लेके आया हूं एक नया वीडियो। तो दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे कुछ हम सब्जियां प्रदान करने वाले पौधे एवं फल प्रदान करने वाले पौधों के नाम और उनके वनस्पति नाम के बारे में बात करेंगे। तो चलते हैं अपने टॉपिक पे और बात करते हैं सब्जियां प्रदान करने वाले पौधों के बारे में। तो दोस्तों नंबर 1 पे है वैगन यानी कि ब्रिंजल। ब्रिंजल को और क्या कहा जाता है, एक एग प्लांट के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो बैगन का जो वनस्पतिक नाम क्या है, बैगन का दोस्तों वनस्पतिक नाम है सोलेनम मिलोनजीना। क्या है? सोलेनम मिलोनजीना। यह किस फैमिली के अंतर्गत आता है? तो दोस्तों बैगन जो है सोलेनेसी फैमिली के अंतर्गत आता है। नंबर 2 पे बात करें आलू के बारे में। आलू यानी कि पोटैटो। पोटैटो का जो है वनस्पतिक नाम यानी कि साइंटिफिक नेम क्या है? तो दोस्तों आलू का जो वनस्पतिक नाम होता है सोलेनम ट्यूबरोसोम। क्या होता है? सोलेनम ट्यूबरोसम होता है। यह किस फैमिली के अंतर्गत आता है? दोस्तों जो आलू है ये भी सोलेनेसी फैमिली का ही मेंबर है। नंबर 3 पे बात करते हैं टमाटो यानी कि टमाटर के बारे में। तो टमाटर का जो वनस्पतिक नाम होता है यह होता है लाइकोपर्सिकम एस्कुलेंटन। क्या होता है दोस्तों? लाइकोपर्सिकम एस्कुलेंटम। यह किस फैमिली के अंतर्गत आता है? तो दोस्तों टमाटर भी सोलेनेसी फैमिली का ही मेंबर है। नंबर 4 पे बात करते हैं लेडीज फिंगर यानी कि भिंडी के बारे में। तो दोस्तों भिंडी का वैज्ञानिक नाम यानी कि वनस्पतिक नाम क्या है? तो भिंडी का वनस्पतिक नाम होता है एबिलोमस्कस एस्कुलेंटस। क्या होता है दोस्तों? एबिलोमस्कस एस्कुलेंटस। यह किस फैमिली के अंतर्गत आता है? तो दोस्तों भिंडी जो है मालवेसी फैमिली के अंतर्गत आती है। किस फैमिली के अंतर्गत? मालवेसी फैमिली के अंतर्गत आती है। नंबर 5 पे बात करते हैं ऑनियन यानी कि प्याज। प्याज का जो वनस्पति का नाम होता है वो होता है एलियम सीपा। क्या होता है दोस्तों? Allium cepa. यह किस फैमिली का मेंबर है? तो दोस्तों प्याज जो है यह लिलिएसी फैमिली के अंतर्गत आता है, यानी कि प्याज लिलिएसी फैमिली का मेंबर है। नंबर 6 पे बात करते हैं स्पिनच यानी कि पालक। पालक का जो वनस्पतिक नाम होता है या साइंटिफिक नेम होता है स्पिनेशिया ओलेरेसिया। क्या होता है दोस्तों? स्पिनेंसिया ओलेरेसिया। यह किस फैमिली के अंतर्गत आता है? तो दोस्तों पालक जो है किनोपोडिएसी फैमिली का मेंबर है। किस फैमिली का? Chenopodiaceae family. Next यानी कि 7 पे बात करते हैं बथुआ।
बथुआ को पिगवीड के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? पिगवीड। इसका वनस्पतिक नाम क्या है? इसका वनस्पतिक नाम होता है चिनोपोडियम एल्बम। क्या होता है दोस्तों? Chenopodium album. यह किस फैमिली का मेंबर है? बथुआ जो दोस्तों है यह भी किनोपोडिएसी फैमिली का ही मेंबर है। नेक्स्ट 8 पे बात करते हैं कुकुम्बर यानी कि खीरा। खीरे का वनस्पतिक नाम क्या होता है दोस्तों? खीरे का वनस्पतिक नाम होता है कुकमिस सटाइवस। क्या होता है? कुकमिस सटाइवस। यह किस फैमिली का मेंबर है? तो दोस्तों खीरा जो है कुकुरबिटेसी फैमिली का मेंबर है। किस फैमिली का? कुकुरबिटेसी फैमिली के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट यानी कि 9 पे नंबर पे है पंपकिन यानी कि कद्दू। कद्दू का जो दोस्तों वनस्पतिक नाम होता है कुकुरबिटा मैक्सिमा। क्या होता है? Cucurbita maxima. यह किस फैमिली का अंतर्गत आता है? तो दोस्तों कुकुरबिटा यानी कि कद्दू जो है, कुकुरबिटा मैक्सिमा जो है कुकुरबिटेसी फैमिली का ही मेंबर है। नेक्स्ट यानी कि 10 नंबर पे बात करते हैं विटर गार्ड यानी कि करेला। करेला का वनस्पतिक नाम क्या होता है दोस्तों? करेले का वनस्पतिक नाम होता है मिमोर्डिका करंसीना। क्या होता है? मिमोर्डिका करंसिया। ये किस फैमिली के अंतर्गत आता है? तो दोस्तों मिमोर्डिका करंसिया जो है कुकुरबिटेसी फैमिली का ही मेंबर है। नेक्स्ट यानी कि रिब्ड गार्ड यानी कि तोरई। तोरई का जो वनस्पतिक नाम होता है दोस्तों वो लुफा एक्टेंगुला। क्या होता है दोस्तों? लुफा एक्टेंगुला। यह किस फैमिली का मेंबर है? तो दोस्तों यह भी एक कुकुरबिटेसी फैमिली का ही मेंबर है। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग रेडिश यानी कि मूली। मूली का जो वनस्पतिक नाम होता है वो होता है रेफेनस सटाइवस। क्या होता है? रेफेनस सटाइवस। एक किस फैमिली का मेंबर है? तो दोस्तों मूली जो है ब्रेसिकेसी फैमिली के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट यानी कि कैरेट। कैरेट का जो वनस्पतिक नाम होता है डॉकस कैरोटा। क्या होता है दोस्तों? डॉकस कैरोटा। यह एपीएसी फैमिली का मेंबर है। इसकी फैमिली का क्या नाम है? एपीएसी। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग फ्रूट यील्डिंग प्लांट यानी कुछ फल प्रदान करने वाले पौधों के बारे में। तो नंबर 1 पे बात करते हैं मैंगो। मैंगो यानी कि आम। आम का जो वनस्पतिक नाम होता है या वनस्पतिक नाम कह लें या साइंटिफिक नेम कह लें या बॉटेनिकल नेम कह लें, ये क्या होता है दोस्तों? ये होता है मैंजीफेरा इंडिका। क्या होता है? Mangifera indica. तो मैंजीफेरा जो इंडिका यानी कि आम जो है किस फैमिली का मेंबर है? मैंजीफेरा इंडिका जो है एनाकार्डिएसी फैमिली का मेंबर है। नेक्स्ट यानी कि बनाना। बनाना यानी कि केला। केला की बात करें तो केला जो वनस्पतिक नाम होता है इसका ये होता है मूसा पैराडिसिका। क्या होता है? मूसा पैराडिसिका। यह किस फैमिली का मेंबर है? तो यह दोस्तों जो है मुजेसी फैमिली का मेंबर है। किस फैमिली का? मुजेसी फैमिली का मेंबर है। नेक्स्ट बात करते हैं एप्पल यानी कि सेब। सेब का जो वनस्पतिक नाम होता है दोस्तों ये होता है मेलस सिल्वेस्ट्रिस। क्या होता है? मेलस सिल्वेस्ट्रिस।
ये किस फैमिली के अंतर्गत आता है? दोस्तों सेब जो है रोजेसी फैमिली के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट बात करते हैं ग्रेप्स यानी कि अंगूर। अंगूर का दोस्तों जो वनस्पति का नाम होता है वो होता है विटिस विनिफेरा। क्या होता है? विटिस विनिफेरा। यह किस फैमिली के अंतर्गत आता है? दोस्तों यह जो है वाइटेसी फैमिली का मेंबर है। किस फैमिली का? वाइटेसी फैमिली का मेंबर है। नेक्स्ट बात करते हैं गुआवा यानी कि अमरूद। तो दोस्तों अमरूद का वनस्पतिक नाम क्या होता है? साइडियम गुआया। क्या होता है? साइडियम गुआया। यह किस फैमिली का मेंबर है? तो दोस्तों यह मिर्टेसी फैमिली के अंतर्गत आता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तो दोस्तों आज का हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय अवश्य दें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली हमारी वीडियो आपको जल्दी।